जीत से पहले जीत और हार से पहले हार कभी नहीं माननी चाहिए। जी हाँ, ऐसा हर खिलाड़ियों को सिखाया जाता है। और मैं ऐसा इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आज हमारे साथ MeeraKumari हैं, जो बिहार से बाहर नेशनल में खेल चुकी है। तो आइए मीरा से जुड़ी हर बात को जानते हैं हमारे खास कार्यक्रम खास बातचीत में। मीरा, मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगी कि आपका बचपन कैसे बैकग्राउंड में बीता है?
एक्चुअली मेरा बचपन बहुत अच्छे बैकग्राउंड से नहीं मैं बिलोंग करती हूँ। मेरे पापा एक फार्मर थे, उन्होंने बहुत ही मेहनत और जद्दोजहद से पटना में रहकर हमारा परवरिश किया है। उन्होंने एक उनका खेती था और साथ में क्या करते थे वो कृषि करते थे, डेयरी फार्म था हमारा। उससे बहुत ही मेहनत करके उन्होंने मुझे पढ़ाया और मैं मैं मुझे मुझे बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि नौ जनवरी 2017 को मेरे पापा इस दुनिया में नहीं रहे। उसके बाद मेरा फैमिली बैकग्राउंड थोड़ा थोड़ा और बिगड़ते जा रहा है और इसके कारण मेरे खेल बैकग्राउंड और खेल के कैरियर में थोड़ा सा इफ़ेक्ट पड़ रहा है उसकी।
जैसे कि मीरा, आपने बताया कि आपके पापा के जाने के बाद जो है आपका खेल पर इसका बुरा प्रभाव पड़ रहा है, तो मैं ये जानना चाहूँगी कि इसके लिए आपके स्कूल या फिर आपके परिवार से कितना सपोर्ट मिल रहा है आपको?
मेरे परिवार से सपोर्ट तो मिलता है but we are not economically और बूस्ट अप। मेरे भैया आर्मी में हैं एक, जो मैं हाँ, मुझे सपोर्ट करते हैं, लेकिन बाकी लोगों को सपोर्ट तो चाहिए, लेकिन मुझे सपोर्ट तो मिलता है अपने फैमिली बैकग्राउंड से, लेकिन इकोनॉमिकली थोड़ा कमज़ोर होने के कारण थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है।
मीरा, जैसे कि आपने अभी बताया कि आपके पापा के जाने के बाद आपका खेल बैकग्राउंड जो है वो कमज़ोर पड़ गया है, तो मैं जानना चाहूँगी इसके बाद आपके स्कूल और फिर आपके स्पोर्ट्स जो टीचर्स हैं उनसे क्या कुछ सपोर्ट मिल रहा है आपको?
आ, आप कह रही हैं कि मेरा खेल बैकग्राउंड कमज़ोर पड़ गया। एक्चुअली में मेरा खेल बैकग्राउंड कमज़ोर नहीं, मैं प्रैक्टिस पूरी तरह से कर रही हूँ, लेकिन एक इकोनॉमिकली बेस्ट होता है तो वो बेस मेरा थोड़ा कमज़ोर पड़ गया है। इकोनॉमिकली थोड़ा सा कमज़ोर हूँ मैं, बट दिल से बहुत मजबूत हूँ। कहने की रही कॉलेज की बात, तो कॉलेज से सपोर्ट मिलता है, बट उन्होंने सिर्फ सपोर्ट दिल से करते हैं, इकोनॉमिकली उन्होंने तो किया नहीं अभी तक, और हो स, ऐसा तो उन्होंने ये वादा भी नहीं किया है कि करेंगे। लेकिन अब तो मैं फाइनल पास आउट होने वाली हूँ, मैंने फोर्थ सेमेस्टर दे रखा है अपने M A department political science से, तो अब तो मैं शायद उम्मीद भी नहीं कर पाती हूँ, लेकिन उम्मीद करती हूँ कि खुद से कि प्रैक्टिस करके मैं आगे बढ़ जाऊँगी।
बहुत खूब मीरा, अब मैं ये जानना चाहूँगी कि एज एन करियर बिहार में बहुत कुछ है, एसएससी है, बैंकिंग है, डॉक्टरी की पढ़ाई है, लेकिन आपने एज एन खेल को अपना करियर क्यों चुना है?
सबका चॉइस अलग अलग होता है और मेरा चॉइस और मेरा डिज़ायर और मेरा दिल कहता है कि हम मैं एक प्लेयर बनूँगी और मेरा खुद का भी एक एम होता है। सब सारे इंसान को इस दुनिया में अपना एक एम होता है और इसी तरह मेरा भी एक एम है कि मैं एक प्लेयर हूँ और प्लेयर ही बन के रहूँगी।
मीरा, आप आ, मैं जानना चाहती हूँ कि आपका कॉलेज लाइफ, स्कूल लाइफ और आगे की जो लाइफ की प्लानिंग जो है वो क्या कुछ है?
एक्चुअली में मैं इकोनॉमिकली बहुत कमज़ोर थी तो मेरा एक स्कूल बहुत दूर हुआ करता था। बीडी पब्लिक स्कूल था टेंथ क्लास में और मैं साइकिल से जाया करती थी। उसके बाद डीएवी पब्लिक स्कूल पुनाई चक था, उसमें भी मैं साइकिल से जाया करती थी और PW college Patna women's college, उसमें भी मैं साइकिल से जाया करती थी। और मग MA department political science department Darbhanga house, उसमें भी मैं फुलवाड़ी से साइकिल से आया करती थी। और धीरे धीरे मेरा ये साइकिल चलाना ये कब कभी मजबूरी था, लेकिन हमें नहीं पता था कि ये मजबूरी मेरी ताकत में बदल जाएगी। और फिर ये साइकिलिंग चलाते चलाते मेरे अंदर पावर आ गया, स्टेमिना आ गया और मैं ए, जब साइकिल कंपटीशन में पार्टिसिपेट की तो मैं हर जगह अव्वल पोजीशन पे आई। तो इस तरह से मेरा साइकिलिंग का एक कैरियर बन चुका है और मैं प्लेयर तो थी, मैं धावक थी और मैं बॉक्सिंग भी करती थी, लेकिन साथ साथ मेरा साइकिलिंग का कैरियर अपने आप उस मजबूरी में एक एक ताकत के रूप से उभरा है।
मीरा, आपने अभी बताया कि आ, साइकिलिंग आपकी एक इकोनॉमिकली कंडीशन का एक मजबूरी रहा है और बाद में इसे आपने अपनी ताकत बना ली, तो कब और कैसे आप बिहार से बाहर जाकर खेली?
2016 में मैंने डिस्ट्रिक्ट खेला जो पटना से मैंने गोल्ड लाया। फिर 2000 उसके बीच में मेरा इकोनॉमिकली कंडीशन बहुत ही वीक था और साइकिलिंग के लिए बहुत ही पैसे की ज़रूरत होती है। साइकिल रेस के लिए कम से कम फोर्टी थाउजेंड का एक साइकिल होना चाहिए जिससे आप साइकिलिंग का रेस कर सकते हो और उसके लिए प्रैक्टिस कर सकते हो। तो उस बीच में दौरान में मुझे बहुत कष्ट हुआ कि मैं आगे की ओर साइकिल को नहीं बढ़ा पाई, लेकिन 2017 में मैंने प्रैक्टिस जारी रखा अपने नॉर्मल ही साइकिल से। और फिर उसके बाद जाकर दो हज़ार सत्रह ही में दो हज़ार अठारह के में मैंने नेशनल पार्टिसिपेट किया, क्योंकि उसके पहले मैंने स्टेट भी पार्टिसिपेट किया सिल्वर से और फिर मैंने नेशनल पार्टिसिपेट किया। भले ही मेरे पास साइकिल नहीं था, मैंने साइकिल बोरो किया, लेकिन मैंने नेशनल पार्टिसिपेट किया और उसमें मैं अव्वल पोजीशन पे नहीं आई क्योंकि मेरा साइकिल बहुत अच्छा नहीं था और मैंने साइकिल बोरो किया था, लेकिन मैं अपनी तमन्ना को पूरा कर रखी हूँ।
आपने सुना ही कि मीरा का बैकग्राउंड भले ही कमज़ोर रहा है, लेकिन इनकी मजबूती, इनके जज्बात जो हैं वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। आ, मेरा अगला सवाल है मीरा कि आप जो हैं बिहार राज्य की तरफ से बाहर खेलने गए नेशनल के लिए, तो सरकार का इसमें क्या कुछ आ, आपके लिए सपोर्ट रहा और क्या कुछ आ, सरकार ने आपकी मदद की है?
ऐसा तो नहीं कह सकते कि उन्होंने मदद नहीं किया है। और जब मैं जा रही थी तो ट्रेन का खर्च उन्होंने बहुत ही हद तक उठाया है, ट्वेंटी फाइव परसेंट मुझे देना पड़ रहा था। और साथ साथ बहुत कुछ यही ट्रेन का खर्च ही उन्होंने उठाया है। बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि मैं बिहार की प्लेयर हूँ, लेकिन वो मान सम्मान नहीं मिल पाता है जिस तरह से हरियाणा के बच्चे को मिलता है। और जब हरियाणा के बच्चे से मैं बात कर रही थी तो उन्होंने कहा कि जब मैं खेल के जाती हूँ तो ढोल नगाड़े बजते हैं, लेकिन हमारे बिहार में जब आती हूँ मैं तो पता ही नहीं चलता कि नेशनल प्लेयर खेल कर कहीं से आ भी गई बिहार की ओर से।
थैंक यू मीरा, हमारे कार्यक्रम खास बातचीत में आने के लिए। दोस्तों, अगर आपको हमारा चैनल The full volume पसंद आया हो और ये वीडियो आपके दिल को छू रहा हो तो इसे शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें।